हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel के ऊपर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, दो यूनिवर्सिटी हैं या फिर दो इंस्टीट्यूट कह सकते हैं, वहाँ से असिस्टेंट प्रोफेसर लेक्चरर की वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। इसके बारे में मैं यहाँ पर फुल डिटेल से चर्चा करने वाला हूँ आपके साथ, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। इसके अलावा मैं बता दूँ, उत्तराखंड में जो असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकली थी, बिल्कुल परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, उसका फॉर्म वापस से रीओपन हो चुके हैं। यदि आपने अभी तक वहाँ पर फॉर्म अप्लाई नहीं किया है, आप वहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हो उत्तराखंड में, तो प्लीज़ ज़रूर फॉर्म अप्लाई करें। बहुत शानदार वाली बिल्कुल परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है। वहाँ की पीसीएस गवर्नमेंट के द्वारा वो वैकेंसी निकाली गई है। तो अब हम एक बार बात कर लेते हैं national council for hotel management and catering technology, जो कि नोएडा में है, और यहाँ पर वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। देखो ये सारा का सारा, बाकी मैं ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी देखो यहाँ पर मोड ऑफ सिलेक्शन दिया हुआ है, यहाँ पर रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, यहाँ पर एज दी हुई है, यहाँ पर पोस्ट एंड रिजर्वेशन दिया हुआ है, और यहाँ पर मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पर सीनियर पी ए की वैकेंसी निकली हुई है और जिसकी एज होनी चाहिए मैक्सिमम छप्पन साल एज होनी चाहिए। और यहाँ पर उसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो भी मेंशन किया गया है कि आपका जो पर्सनल इंटरव्यू होगा पचास नंबर का, उसमें आपकी कितना क्या मार्क्स आते हैं, आपकी क्या परफॉर्मेंस रहती है, ये डिपेंड करता है। बाकी आप यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी चेक कर सकते हैं। फिर हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं हम लेक्चरर की दो वैकेंसी हैं, बिल्कुल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है और टीचिंग का काम आपका नोएडा में होगा, N C H M campus में। डायरेक्ट, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, दो अनरिजर्व कैटेगरी की सीट है, चालीस साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर ये आपका पूरा प्रोसेस है जिसके द्वारा आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। टोटल अस्सी रिटर्न और एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चन होने वाले हैं यहाँ पर आपके। ये यहाँ पर इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, तो जिसको आप देख सकते हैं। फिर हम थोड़ा आगे यहाँ पर और भी इसके रिगार्डिंग जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जो सिलेक्शन प्रोसीजर, वो सारी सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई हुई हैं जिसको आप देख सकते हैं। फिर हम बात करें असिस्टेंट डायरेक्टर स्टडीज़ की वैकेंसियाँ निकली हुई हैं, एक वैकेंसी है, अनरिजर्व है, जनरल सभी के लिए है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, चालीस साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए। और इसके लिए भी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सिलेक्शन प्रोसीजर है वो यहाँ पर मेंशन किया गया है। ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये इसका क्या है सिलेक्शन प्रोसीजर है जिसके द्वारा आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप इसको बिल्कुल आसानी से ज़रूर पढ़ें यदि आप यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने में और एलिजिबल हैं तो। फिर हम बात करते हैं अकाउंटेंट की दो <coughs> दो वैकेंसियाँ निकली हुई हैं, एक जनरल की है और एक ओबीसी की है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, ये यहाँ पर क्वालिफिकेशन वगैरह चाहिए आपको और ये यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर है।
फिर हम थोड़ा आगे बात करते हैं, स्टेनोग्राफर ग्रेड सी की वैकेंसियाँ हैं। टोटल एक अनरिजर्व सीट है यहाँ पर, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, टोटल बत्तीस साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए। ये यहाँ पर इसका क्वालिफिकेशन दिया हुआ है कि आपकी क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आपके पास, आपका क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। इसके अलावा ये यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर है जिसमें टोटल नब्बे एम सी क्यू टाइप के रिटर्न पेपर में क्वेश्चन आने वाले हैं, जिसमें तीस क्वेश्चन इंग्लिश के रहेंगे, तीस जीके के रहेंगे, तीस सर्विस एप्टीट्यूड के रहेंगे और बाकी आपका drafting of one letter notice, इस तरीके से कुछ रहने वाला है। उसके बाद हम बात करें लाइब्रेरियन इंफॉर्मेशन एंड असिस्टेंट की वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। एक अनरिजर्व कैटेगरी की वैकेंसी है, बिल्कुल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, तीस साल से ज़्यादा एज होनी नहीं चाहिए। ये यहाँ पर इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है जिसमें टोटल सौ क्वेश्चन आने वाले हैं और यहाँ पर ये इसका क्वालिफिकेशन वगैरह मेंशन की गई है। तो ये सारी चीज़ें थी इस वैकेंसी के बारे में ही। और आप यदि यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने में तो 18 जनवरी से पहले पहले आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी इसका पेपर कब होगा, आपका यहाँ पर जो इंटरव्यू वगैरह होने वाला है वो कब होगा, ये सारी चीज़ें इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मेंशन कर दी जाएंगी। तो यदि आप या तो खुद अपडेट रह सकते हैं, यदि आप खुद नहीं रह पाते तो इसी चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस वैकेंसी के संबंध में यदि कोई भी नया नोटिफिकेशन निकालता है तो मैं आपको सबसे पहले अपडेट रखने वाला हूँ। तो इस तरीके से सारी सारी बातें थी। ये इसकी ईमेल आईडी है, ठीक है, ये यहाँ पर इसकी ईमेल आईडी दिखाई हुई है, सॉरी वेबसाइट है, ईमेल आईडी नहीं वेबसाइट है, वेबसाइट। तो ये था ये रिक्रूटमेंट, इसका ये फॉर्म है, कुछ इस तरीके से इसका फॉर्म अप्लाई किया जाएगा जो मैंने यहाँ पर दिखा दिया आपको। फिर हम लेके चलते हैं आपको दूसरी वैकेंसी की ओर। दूसरा रिक्रूटमेंट ये ये सबसे शानदार सबसे गजब का है। उत्तराखंड में वापस से जो assistant professor की वैकेंसियां स्टार्ट हो चुकी थी उसकी एक बार फॉर्म डेट कंप्लीट हो चुकी है, दोबारा से इन्होंने फॉर्म री ओपन किया है। यदि आप इंटरेस्टेड हो, फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो प्लीज़ यहाँ पर ज़रूर फॉर्म अप्लाई करें। बिल्कुल गवर्नमेंट जॉब है, बहुत सारी डिपार्टमेंट है, वहाँ से ये वैकेंसियाँ निकली हुई हैं, अच्छी खासी संख्या में वैकेंसियाँ हैं। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ यहाँ पर बहुत ज़रूरी है आपका अप्लाई करना यदि आप assistant professor बनना चाहते हो। तो यहाँ पर इसकी सारी सारी चीज़ें आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है Uttarakhand public service commission last update on बीस एक दो हज़ार बाईस। तो इसमें इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। फिर हम चलते हैं तीसरी नोटिफिकेशन की ओर। देखो यहाँ पर जो तीसरा नोटिफिकेशन है वो निकला है, वही एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है, अभियांत्रिकी एंड ग्रामीण प्रौद्योगिकी संस्था, जिसको I E R T बोलते हैं, वहाँ से वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। अब इसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी दे देता हूँ। सबसे पहले तो मैं बता दूँ, यहाँ पर जो आपकी फॉर्म फ़ी है, यदि आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपकी दो सौ रुपये फॉर्म फ़ी चार सौ रुपये लगने वाली है। इसके अलावा यदि आप एस सी एस टी से हो या फिर महिलाओं तो आपका यहाँ पर केवल दो सौ रुपये फीस लगने वाली है। तो ये तो थी इसके संबंध में फ़ीस के रिगार्डिंग बात। अब बात की जाए कि वैकेंसियाँ कौन कौन से डिपार्टमेंट से निकली हुई हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें मेंशन की गई हैं। देखो, व्याख्याता प्लास्टिक, व्याख्याता रेफ्रिजरेशन, व्याख्याता ऑटो, व्याख्याता कंप्यूटर, व्याख्याता सिटी जिसको कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी बोलते हैं, व्याख्याता प्रोडक्शन, व्याख्याता ट्यूबवेल, व्याख्याता पीएचई, व्याख्याता सिविल, व्याख्याता आईसी, व्याख्याता इलेक्ट्रिकल, व्याख्याता पावर प्लांट, व्याख्याता मटेरियल, व्याख्याता मार्केटिंग सेल्स, व्याख्याता कॉमर्शियल प्रैक्टिस। तो कुछ इस तरीके से ये डिपार्टमेंट हैं जहां से यहाँ पर वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर ये इनके पदों की संख्या दिखाई गई है कि किस में कितने पद हैं। और यहाँ पर ये एज लिमिट है कि आपकी मिनिमम 21 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 40 साल होनी चाहिए। यहाँ पर ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखाया हुआ है, यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ आप इसको ज़रूर पढ़ें। बाकी सारी की सारी जानकारी आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी, जैसे आप उसके ऊपर विजिट करोगे तो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। ये आपका कुछ इस तरीके से सैलरी रहने वाला है सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये के आसपास से। तो ये इस वैकेंसी के रिगार्डिंग सारी की सारी अति महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो हमें आपको प्रोवाइड करवाना चाहिए था वो मैं हमने प्रोवाइड करवा दिया है। अब काम बचता है आपका वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। प्लीज़ ज़रूर शेयर करें, ज़रूर लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks, bye.